modi जी का नारा था सबका साथ सबका सा, विकास, लेकिन हमारा तो विकास नहीं हुआ है। हम तो बड़ा बड़े दुख के साथ बात कर रहे हैं। अगर जो हमारा विकास होता तो हम दिल्ली नहीं आता।
तो प्रधानमंत्री हमारी कोई बात नहीं सुनता।
नहीं है। हम बड़ी दुख के साथ बात कर रहे हैं कि हमको यहाँ हमारा ही पीएमओ हो के हमको यहाँ आना पड़ा है। बड़ी दुख की बात हम कर रहे हैं कि हमको न छूट के यहाँ आना पड़ा।
नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू सिंह और आप लोग देख रहे हैं डी एस फ़ोर न्यूज़। और आज हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं जो कि गुजरात से बिलोंग करते हैं और कुछ लोग ऐसे हैं जो कि जहां modi जी का जन्म स्थान है वहां से बिलोंग करते हैं और अपनी समस्याओं को लेकर के आज दिल्ली मौजूद हैं। कुछ लोगों से जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर उनकी समस्याएं क्या है, किन चीज़ों का उनको सामना करना पड़ रहा है जिसकी वजह से जो प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि हम सबका साथ सबका विकास करते हुए साथ लेकर के चलेंगे, लेकिन उन्हीं के राज्य के लोगों को आज ऐसी सामना करना पड़ रहा है। सर, सबसे पहले आपका नाम?
मेरा नाम है चंदन सिंह के वाघेला, प्रेसिडेंट मध्यान्ह भोजन योजना गुजरात राज्य गांधीनगर।
सर, आप क्या चीज़ें लेकर के आए हैं, क्या मांग है आपकी?
मध्यान्ह भोजन योजना में करीब गुजरात में एक लाख कर्मचारी इसमें सर्विस कर रहा है। छेल्ला अट्ठाईस साल से हम गुजरात सरकार में हमारी तीन मांग है। पहले हमारी मांग है पगार स्केल यानी न्यूनतम न्यूनतम वेतन बढ़ाने की मांग है। इसलिए हमने 2011 में नामदार गुजरात हाई कोर्ट में एक रिट पिटीशन दाखिल की थी और नामदार गुजरात हाई कोर्ट ने फैसला फैसला हमारी ओर से दिया। छः नौ दो हज़ार ग्यारह में न्यूनतम वेतन का वो देना चाहिए, लेकिन गुजरात सरकार ने वो हमने ये फैसला को अनादर कर दिया। ત્યારે एक भारत का वड़ा प्रधान पहले गुजरात में सीएम था, उसके पास हमने जोरदार रजूआत की, आवेदन पत्र दिया, लेकिन हमारी बात सुनी नहीं। दूसरी मांग हमारी ये है, गुजरात में अभी एनजीओ दाखिल की है और अनेक जिला में एनजीओ कार्यरत है। हमारा करीब पाँच हज़ार कर्मचारी को छूटा कर दिया है। तो ये एनजीओ दाखिल नहीं करना और छूटा करने वाला जो गुजरात ने एनजीओ दाखिल करके छूटा किया है उसको वापस लेना है। तीसरी मांग हमारी ये महत्वनी है, गुजरात सरकार ने हमने एक डिसीजन लिया है, एक विचारणा की है कि छोटी शाला जो ત્રીસથી ઓછી સંખ્યા ધરાવતી शाला में बालको है, वो बंद कर मर्ज करने, मोटी शाला में मर्ज करना है। तो इसमें हमारा मध्यान्ह भोजन योजना के कर्मचारी है, वो करीब ग्यारह हज़ार कर्मचारियों की छटनी की जा की जाने वाली है। तो उसको बचाने की मांग लेकर हमें इधर आए हैं। चौथी मांग हमारी ये है कि ये योजना में हमारे पैंतीस साल से हमारा कर्मचारी मानद वेतन में काम करता है, वो अभी निवृत्त हो गया है। तो उसकी जगह ऊपर हमारे कर्मचारी के साथ, हमारे कर्मचारी के साथ, हमारे कर्मचारी हमारे कर्मचारी जो निवृत्त है, उसकी जगह पर उसके वंश वारस को, उसके आश्रितों को नियुक्त करना चाहिए। ये चार मांग लेकर हम यहाँ गुजरात से यहाँ आया है। गुजरात में हमें अनेक बार आंदोलन किया है, आ, सरकार में रजूआत की है, लेकिन हमारी कोई बात गुजरात सरकार ने सुनी नहीं है। इसलिए दिल्ली तक हमारी ये है जंतर मंतर ऊपर हम हमारी मांग पूर्ण करने के लिए हम इधर आए हैं।
सर, मेरा सवाल आपसे ये है कि आप लोग गुजरात से दिल्ली आ गए हैं, क्या आपका भरोसा नहीं है कि आपकी जो सवाल है, जो आपकी मांगे हैं, वो गुजरात में पूरी हो सके, क्योंकि प्रधानमंत्री वहीं से बिलोंग करते हैं?
देखो, हमने गुजरात के अंदर तो बहुत साल से हम लोग आंदोलन कर रहे हैं, करीब उनतीस साल से हम लोग लड़ रहे हैं। वो हमने रैली निकाली, आंदोलन किया, नौ बार वो, वो लोग ने हमारा धरपकड़ किया और पुलिस की नज़र कैद में हमको ढकेल दिया है। इसलिए हमको विश्वास नहीं है कि गुजरात के अंदर से हमको हमारा प्रश्न का निराकरण हो, वो हमको अभी आशा कोई नहीं है। हम बड़ी दुख के साथ बात कर रहे हैं कि हमको यहाँ हमारा ही पीएमओ हो के हमको यहाँ आना पड़ा है। बड़ी दुख की बात हम कर रहे हैं कि हमको न छूट के यहाँ आना पड़ा है। अगर जो गुजरात में जो हमारा जो प्रश्न का निराकरण हो सकता था तो हमको यहाँ आने की कोई ज़रूरत नहीं रहती थी। मोदी साहब हमारा है, दो मत नहीं है, लेकिन हम क्या करें, हमको सोलह सौ रुपया मंथली सैलरी देता है। सोलह सौ रुपया के अंदर ये महंगाई के अंदर कैसा हमारा परिवार का जीवन निर्वाह चलेगा, आप भी सोच सकते हो। डूंगरी का आज क्या भाव है, सब्जी का क्या भाव है। आज पाँच पाँच मेंबर का जो परिवार रहेगा तो पाँच मेंबर का सोलह सौ रुपया में क्या हो सकता है, चाह भी नहीं आता है। हम परेशान है, अब हम क्या करेगा साहब, हम बहुत परेशान है। अगर जो हमारा जो आज प्रश्न का निराकरण नहीं होगा तो नौ दिन के बाद, दस दिन के बाद हम इंतजार करेगा और दस दिन के अंदर जो हमारा जो प्रश्न का निराकरण ये केंद्र सरकार नहीं करेगी तो हम राष्ट्रपति के पास इच्छा मृत्यु की मांगनी करेंगे और इच्छा मृत्यु करेंगे करेंगे करेंगे, उसमें कोई बहुत दो शक नहीं है।
सर, मेरा सवाल आपसे ये है कि आप लोग कितने लोग ऐसे हैं जो लोग आपके साथ समर्थक में खड़े हैं, उनकी भी मांगें सेम हैं?
ये योजना के अंदर एक लाख कर्मचारी है। एक लाख कर्मचारी ने हमारा हमारे साथ समर्थन है। आज यहाँ बड़ी संख्या में आने वाले थे, लेकिन वहाँ गुजरात के अंदर बारिश हो हो ऐसा सब हवामान हो गए, यहाँ भी ठंडी ज़्यादा गिर रही है, लोगों के पास पैसा नहीं है आने का है। सोलह सौ रुपया में घर नहीं चलता है, यहाँ आता है तो दो हज़ार रुपया मांगता है, आएगा तो भी कैसा आएगा। सब लोग हमारे के हमारे पे अभी नज़र है कि वो लोग कुछ करके आएगा, कुछ करके आएगा, कुछ परिणाम लेके आएगा। सभी का मीट एक लाख कर्मचारियों का जो परिवार है वो पूरा परिवार का मीट हमारे सामने अभी है।
सर, आप क्या कहना चाहेंगे? मोदी जी का नारा था सबका साथ सबका विकास, क्या यही सबका साथ?
मोदी जी का नारा था सबका साथ सबका विकास, लेकिन हमारा तो विकास नहीं हुआ है। हम तो बड़ा बड़े दुख के साथ बात कर रहे हैं। अगर जो हमारा विकास होता तो हम दिल्ली नहीं आता।
सर, उन्होंने ये कहा था कि अगर वो प्रधानमंत्री बन जाते हैं और प्रधानमंत्री बनने के बावजूद भी ये कहा था कि स्मार्ट सिटी बना देंगे, लोगों को किसी चीज़ का समस्या करना नहीं पड़ेगा, हर साल लोगों को रोजगार देंगे। यहाँ तो समस्या कुछ और ही आ रही है।
अभी वो बोल वो बोलता कुछ है, करता कुछ है। देखो, अगर वो बोलता है वो करता था तो हमको यहाँ आने की कोई ज़रूरत नहीं रहती थी। अभी हम, हम पहले भी हमने आपको बताया कि सोलह सौ रुपया मंथली सैलरी जो हमको देता है, हम छः घंटा साढ़े छः घंटा काम करते हैं स्कूल के अंदर, बच्चों को हम अच्छी तरह से बना के खिलाते हैं, तो और हमको एक सोलह सौ रुपया में क्या हमारा होता है? ये महंगाई के अंदर कुछ नहीं होता है।
मेरा सवाल आपसे ये है कि आप वहाँ से आए हैं गुजरात से, जहाँ पीएम का जन्म स्थान है, और मैं आपसे जानने की ये कोशिश करूँगा कि क्या समस्याएं वहाँ पे मेनली देखने को मिल रहा है, क्योंकि रोज़गार वहाँ पे है नहीं और भी जगहों पे रोज़गार नहीं है, लेकिन रोज़गार देना चाहिए, उल्टे लोगों को छीन लिया रहा है रोज़गार, इसके पीछे कारण क्या है?
हमारे रोजगार से तो हम कुछ बोलने नहीं, हमारा जो रोजगार है, हमें एमडीएम में जो कर्मचारी है, ये सोलह सौ रुपया जो वेतन है, ये वेतन के लिए हमारे ये आना पड़ा है। हम जे न्यूनतम जो हमारी मांगनी है, ये मांगनी पूरी करने के लिए इधर हमें आया है। और हमारी ये मांगनी है कि हमारे जो पूरा सा पूरा जे असंकालीन कर्मचारी का जो कुछ कुछ है वो हमको देना चाहिए, लघुत्तम वेतन देना चाहिए, इसी हमारी मांग है, इसीलिए हम आए हैं।
कितने कितने लोग ऐसे हैं जिनको बेरोजगार कर दिया गया वहाँ पे इन चीज़ों को लेकर के?
अभी देखो, ये योजना जो है ना वो उन्नीस सौ चौरासी में स्टार्ट हुआ गुजरात स्टेट के अंदर, उन्नीस सौ चौरासी में स्टार्ट हुआ। ये योजना रेवेन्यू के अंदर चल रही थी, तो ये सरकार ने आके क्या किया कि <clears throat> उसका प्राइवेटकरण किया। प्राइवेटकरण करता है तो हमारे कर्मचारी छूटा हो जाता है। कम से कम आठ हज़ार कर्मचारी हमारा अभी जो एनजीओ में गया उससे हमारा आठ हज़ार कर्मचारी बेकार हो गया है, ठीक है। और अभी जो वो एनजीओ में जाएगा योजना तो और हमारा कर्मचारी बेकार हो जाएगा।
तो अब बेकार हो जाएगा। अभी अब 20 साल से 25 साल से हम लोग इसके अंदर काम कर रहे हैं और अभी हम जो बेकार हो जाएगा, अभी हम क्या करेंगे, हमको कौन नौकरी देगा अभी। इसलिए हम ये चाहते हैं कि एनजीओकरण जो किया है वो रद्द करे और नया कोई जिला तालुका एनजीओकरण नहीं करे और जो एनजीओ में जो गया है वो कर्मचारी जो छूटा किया है उसको वहाँ पुनः नौकरी दिलावे सरकार, वो हमारी मांग है।
ये कहते हैं कि अगर किसी राज्य से तुलना करना हो जहाँ विकास हुआ था गुजरात से क्या गुजरात का यही विकास है?
अब, अब जो गुजरात का वो प्रधानमंत्री जो कहता है कि गुजरात का विकास है, तो गुजरात का विकास होता तो हमको यहाँ नहीं आना पड़ता था ना, हमने पहले भी बताया, हमारा तो विकास नहीं हुआ है।
गुजरात का विकास है तो हमारे इधर आने की तो कोई ज़रूरत ही नहीं। नहीं प्रधानमंत्री जी बोलता है नहीं वो सही नहीं बोलता। मैं महामंडल के प्रमुख के नाते बोलता हूँ, प्रधानमंत्री जो बोलता है वो गलत बोलता है। महात्मा गांधी जी जे दांडी यात्रा की थी, हमने दांडी यात्रा हमारा हजारों कर्मचारियों गांधीनगर से दांडी कूच की थी, पाँच सौ ने ग्यारह किलोमीटर चलकर। वहाँ हमने बताया कि हमें दांडी यात्रा की है तो आप क्यों हमारी बात नहीं सुनता। तो प्रधानमंत्री हमारी कोई बात नहीं सुनता, लेकिन उसने एनजीओ दाखिल कर दी और करीब ग्यारह हजार कर्मचारी को छूटा कर दिया। वो प्रधानमंत्री बोलता है, करता नहीं, करता है वो बोलता बोलता है तो हमारे इधर आने की कोई ज़रूरत भी नहीं है।
ठीक है, तो जैसे कि आप सभी ने सुना और समझा समझ गए होंगे, यहाँ से करीब ग्यारह हज़ार ऐसे कर्मचारी हैं जो कि गुजरात से लेकर के दिल्ली के जंतर मंतर तक आए हुए हैं और इनकी जो मांग है प्रमुख तरीके से आप सभी ने सुना होगा। आगे क्या करने वाले हैं ये लोग, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। जिस तरीके से प्रधानमंत्री का नारा था सबका साथ सबका विकास, ये तो आप सभी समझ ही गए होंगे। जुड़ रहिए हमारे साथ, देखते रहिए डी एस फ़ोर न्यूज़। धन्यवाद।